बच्चे जब छोटे होते हैं तो उनकी मदर्स जो होती है स्पेशली वो इस चीज़ को लेकर परेशान रहती हैं कि बच्चे को जितना दूध मिलना चाहिए, क्या हम उसको उतना पिला रहे हैं? हम कैसे पता कर पाएँगे कि बच्चे का पेट अच्छे से भरा है या नहीं? और स्पेशली जो न्यू मदर्स होती हैं, जो नई नई माँ बनी है, जिनका बच्चा भी छोटा है, जिनके लिए हर चीज़ अभी नई है, तो उनके मन में ये सवाल बहुत ज़्यादा आता है और उस चीज़ को लेकर बहुत परेशान भी रहती हैं। तो मैं आपको बता दूँ कि आपको जो है इस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ ऐसी पाँच चीज़ें जिन्हें देखकर आप ये पता लगा सकते हैं कि आपके बेबी को जितना दूध मिलना चाहिए उतना दूध बच्चे को मिल रहा है और उसका ग्रोथ जो है अच्छे से हो रहा है। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि बच्चे के लिए माँ का दूध जो है बहुत ही अच्छा होता है। अगर माँ को अच्छे से दूध बन रहा है तो आप बच्चे को माँ का दूध ही पिलाइए, क्योंकि उसके जैसा और कोई चीज़ नहीं है। हाँ, अगर किसी केस में मदर को मिल्क नहीं बन रहा है तभी आप बच्चे को जो है फॉर्मूला मिल्क पिलाएं शुरुआत के एक साल में। उसके बाद आप बच्चे को एक साल के बाद से आप गाय का दूध देना स्टार्ट कर सकते हैं। जब आपका बेबी छोटा होता है उस टाइम पर हर दो घंटे में आपको बेबी को दूध पिलाना चाहिए। और जब आपका बच्चा जो है डेढ़ से दो महीने का हो जाता है तब बेबी के डिमांड के अकॉर्डिंग, यानी कि बच्चा जब रोता है, दूध माँगता है, तब आपको बच्चे को फीड करा देना चाहिए। अब जानते हैं वो पांच चीजें कौन सी हैं। सबसे पहली चीज देखिए, जो शुरुआत का एक साल होता है बच्चे के बर्थ के बाद, जन्म के बाद जो शुरुआत का एक साल होता है, इसमें बच्चे का हर महीने वेट बढ़ना ही चाहिए। अगर किसी महीने में बच्चे का वजन जो है कम हो रहा है पिछले महीने से, या फिर उतना ही है, मतलब सेम भी है, तो इसका मतलब है कि बच्चे को ठीक से दूध नहीं मिल रहा है, बच्चे का ग्रोथ सही से नहीं हो पा रहा है। तो आपको बच्चे के वजन पर ध्यान रखना है। अगर बच्चे का वजन हर महीने थोड़ा-थोड़ा जो है ज़रूर बढ़ रहा है तो इसका मतलब है कि आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप जितना दूध पिला रहे हैं बच्चे को उतना बच्चे के लिए काफ़ी है। नंबर टू देखिए, अगर आपका बेबी जो है पूरे दिन में छः से आठ बार यूरिन पास कर रहा है तो इसका मतलब है कि बच्चे को जितना दूध मिल रहा है वो उतना उसके लिए काफ़ी है और आपको परेशान नहीं होना है। नंबर थ्री देखिए, बच्चे के जो यूरिन का कलर है उसे देख के भी आप पता लगा सकते हैं कि बच्चे को सही से दूध मिल पा रहा है या नहीं। अगर बच्चे के यूरिन का कलर, जो पेशाब का रंग होता है, वो हल्का पीला है तो इसका मतलब बच्चे को जितना दूध मिलना चाहिए उतना ही मिल रहा है और आपको परेशान नहीं होना है। आप जैसे बच्चे को फीड करा रहे हैं, जैसे दूध पिला रहे हैं, वैसे ही पिलाते रहें। पर अगर बच्चे के जो यूरिन का कलर है वो डार्क येलो है, गहरा पीला है, तो ऐसे में आपको जो है बच्चे को ज़्यादा फीड कराना चाहिए, जल्दी जल्दी कराना चाहिए, मतलब हर दो घंटे में कराना चाहिए। और ऐसा अगर लगातार हो रहा है तो एक बार अपने डॉक्टर से भी आप कंसल्ट कर सकते हैं। पर हाँ, अगर बच्चे का जो यूरिन का कलर है वो हल्का पीला ही आता है, पर दिन में एक बार जो है गहरा पीला आ गया, तो ऐसे में आपको परेशान नहीं होना चाहिए। नंबर फोर, बच्चे को जैसे आपने फीड कराया, दूध पिलाया और उसके बाद जो है बच्चा जो है या तो खुश होकर खेल रहा है या अच्छी नींद ले रहा है, और अच्छी नींद मतलब एक दो घंटे की प्रॉपर नींद ले रहा है, तो इसका मतलब भी है कि बच्चे का पेट अच्छे से भर गया है और बच्चे को जितनी ज़रूरत थी दूध की उतना उसको मिल गया है। नेक्स्ट, अगर आपके बच्चे की स्किन, बच्चे का मुंह या बच्चे की आंखें जो हैं आपको एकदम सूखी सूखी लग रही हैं, एकदम ड्राई लग रही हैं, जो कि मोस्टली डिहाइड्रेशन की वजह से होता है, तो इसका मतलब भी है कि बच्चे को जितना दूध मिलना चाहिए उतना नहीं मिल पा रहा है।
अगर बच्चे को अच्छे से दूध मिल रहा होगा तो बच्चे के जो, जो होठ हैं वो फटेंगे नहीं, स्किन भी एकदम सही रहेगी और आंखें भी जो है सूखी नहीं लगेंगी। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप अपने बच्चे को जो है ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हैं या फिर आप फॉर्मूला मिल्क भी पिलाते हैं तो इन पांच चीज़ों का आप ज़रूर ध्यान रखें। अगर ये पांच चीज़ें आपके बेबी में सब कुछ सही हैं तो इसका मतलब बच्चे को जितना दूध मिलना चाहिए उतना मिल रहा है। आपके बच्चे की उम्र क्या है और आप उन्हें दिन में कितनी बार फीड कराते हैं, ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.